हे गाइस, कैसे हैं आप? तो गाइस आज बनाएंगे एकदम यम्मी टेस्टी डिफरेंट सा नाश्ता। चाहे दोपहर को बनाएं, चाहे पार्टी में बनाएं, चाहे बच्चों की बर्थडे पार्टी में बनाएं, या फिर घर में वैसे ही छोटी मोटी भूख लगे तब बनाइए। स्पेशल स्पेशल बच्चे क्या बड़े क्या, पिज़्ज़ा वगैरह समोसा वगैरह सब खाना भूल जाएंगे जब आप एक बार मेरे तरीके से ये नाश्ता बनाएं। एकदम यम्मी टेस्टी सा एकदम डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। तो गाइस बने रहिएगा मेरे साथ। अगर वीडियो पसंद आए तो aapkikitchenwithneeruwalia को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मैं नई नई टिप्स, नई नई जानकारी के साथ नई नई रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती हूँ ढूंढ ढूंढ करके विद टिप्स एंड tricks. एकदम यम्मी टेस्टी नाश्ता कैसे बनाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जहाँ गाइस मैंने आलू उबले ले लिए हैं, उबला मतलब हाफ Boiled आलू होते हैं ना वो वाले ले लिया। आप फुल बॉयल भी अगर आपके पास आलू पड़े हैं तो आपको उनको दो से तीन घंटे फ्रिज में रख दीजिएगा, जिससे एकदम से वो थोड़े हार्ड सख्त से हो जाएंगे। इनको कद्दूकस कर लेंगे। और गाइस ज़्यादा वीडियो लंबी ना ना हो जाए तो मैंने पहले तैयारी करके रख ली थी। जहाँ देखिए मैंने प्याज लंबे लंबे कटिंग करके रख लिए थे, तीन से चार। इनको भी हम हल्का हाथों से लेयर सारी खोल देंगे। और देखिए, और जहाँ ले लेंगे हरा धनिया थोड़ा सा, और साथ में ले लेंगे कड़ी लीव्स यानी कड़ी पत्ता ले लेंगे। आजकल हरा धनिया बहुत महंगा हो गया ना गाइस, तो आप कड़ी पत्ता डाल करके देखिएगा बहुत ही बढ़िया अच्छा फ्लेवर देता है। जब आपके पास हरा धनिया ना ना हो तो कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं बारीक बारीक काट करके, या फिर एज it is. देखिए मिक्स करके इसको साइड पे रख देंगे। अब क्या करें, जहाँ पे हम ले लेंगे बेसन और साथ में आधी एक कटोरी बेसन लिया तो गाइस आधी कटोरी Suji ले लीजिएगा। और जहाँ ले लेंगे साथ में अजवाइन। अजवाइन क्या करेगी, हाजमेदार अच्छा टेस्टी सा नाश्ता बनेगा। और साथ में ले लेंगे जीरा, और जहाँ पे ले लेंगे हरी वाली सौंफ। सौंफ से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, अगर आप सौंफ स्किप करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन एक बार डालिएगा ज़रूर। हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर, और साथ में नमक टू टेस्ट मिलाएंगे। और पानी मैं देखिए मेरे को अंदाज़ा है तो इसलिए मैंने सीधा आधा लोटा पानी का डाल दिया। आप थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा। देखिएगा इस अच्छे से इसकी पेस्ट सी बढ़िया सी बना करके रख देंगे, जिससे कि Suji फूल जाएगी हमारी, क्योंकि बेसन तो इतना फूलता नहीं है गाइस जितनी Suji को फूलने के लिए हमें दस पंद्रह मिनट इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। देखिए थोड़ा थिकनेस लग रही है, मैं थोड़ा सा इसके अंदर और पानी मिलाऊंगी और इसे अच्छे से मिला देंगे। देखिए एकदम बढ़िया सा घोल तैयार कर लिया बेसन और Suji का। एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा मेरे तरीके से गाइस। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे को नीचे लाइक बटन है वो लाइक भी ज़रूर बटन <laughs> प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। और जहाँ मैंने ले लिया ब्रेड, तो ब्रेड गाइस देखिए हम कोई भी कटोरी गिलास जो भी आपके घर में है ना, मीडियम साइज़ की मैंने ब्रेड ली है, उसके हिसाब से आप देख लीजिए कटोरी रख के। तो देखिए सारी ब्रेड को इसी तरीके से गोल गोल पीसेस में मैं कटिंग कर लूँगी। और जहाँ गाइस जो ब्रेड जब बच गई है ना, स्लाइस जैसे साइडें बच जाती हैं, तो मैंने आपको इसका ब्रेड का मैंने कुल्हड़ पिज़्ज़ा आपको स्पेशल वायरल वीडियो थी, कुल्हड़ पिज़्ज़ा बताया था बची हुई ब्रेड को कैसे यूज़ करें, तो आप वो जा कर के मेरे चैनल पे देख सकते हैं। बहुत ही यम्मी टेस्टी नाश्ता मैंने बताया था कुल्हड़ पिज़्ज़ा। तो गाइस ज़रूर देखिएगा, एकदम स्ट्रीट फूड है वो वाला, टिप्स एंड tricks के साथ। तो गाइस देखिए जहाँ मैंने ले लिया टमाटो सॉस और साथ में चिल्ली सॉस, सारे ब्रेड ये चार पीसेस में मैंने चिल्ली सॉस लगा दी और चार पीसेस पे हमने टमाटो सॉस लगा दिया। तो जहाँ ले लेंगे गाइस पिज़्ज़ा सीजनिंग, जो बच्चों का अक्सर फेवरेट होता है ना गाइस, एकदम यम्मी टेस्टी नाश्ता बनाएंगे कि बच्चे भी खा करके आपके कहेंगे वाह मम्मा बाहर का नहीं खाना, आपके हाथ का ही खाना है। तो गाइस जहाँ मैंने ले लिया मोज़रेला चीज़, पिज़्ज़ा सीजनिंग डालने के बाद जहाँ पे हम डाल देंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग के सिर्फ हम चार पीसेस पे ही डालेंगे, बाकी ओवरलैप कर देंगे। देखिए एकदम यम्मी टेस्टी माउथ वाटरिंग वाला नाश्ता बनाएंगे गाइस, मुंह में पानी आएगा आपका देख करके, जब बनेगा फिर देखिएगा कैसा लग रहा है। तो ऊपर से डालेंगे चाट मसाला, जिससे कि पूरे फ्लेवर निकल के आएंगे। देखिए अब हम ऊपर लैप ओवरलैप कर देंगे, हाथों में थोड़ा सा पानी लगाएंगे क्योंकि सोगी हो जाता है ना, सॉस लगाई है हमने, एक तरफ चिल्ली सॉस लगाई है एक तरफ टमाटो सॉस, तो हल्का सा ही पानी लगाएंगे। देखिए हथेलियाँ हल्की सी गिल्ली करेंगे, हल्का सा लगाएंगे जिससे कि ब्रेड हमारी ये ना हो टूट जाए, ज़्यादा पानी लगा दोगे तो। हल्का सा गिल्ला नम सा करेंगे। देखिए हाथों से दोनों से एकदम बढ़िया से हमारे बंद होकर के तैयार हो चुके हैं। एकदम यम्मी टेस्टी स्नैक बनेगा गाइस, चाहे किट्टी पार्टी पे बनाइए, चाहे पार्टी पे, या फिर मानसून आ रहा है गाइस, बाहर बरसात हो रही है, अंदर आप जो वाले ब्रेड पकौड़ा टाइप बना करके देखिए, एकदम ब्रेड पकौड़ा डिफरेंट सा ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे जो यम्मी टेस्टी होगा।
बर्थडे
तो गाइस देखिए घोल हमारा तैयार हो चुका है। अब क्या करेंगे, जो आलू प्याज हमने करके रखे थे उसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और साथ में डाल देंगे कसूरी मेथी। तो गाइस देखिए जो सारा मटीरियल आलू और प्याज को हम बेसन के घोल में, सूजी के घोल में मिला देंगे। तो गाइस अगर आप वो ब्रेड वाला घोल वगैरह नहीं बनाना चाहते हैं, मोज़रेला वाला, तो आप इसको सिंपल से भी आलू प्याज के पकोड़े बना सकते हैं। देखिए जब भी मेरे चैनल पे आते हैं मैं दो तरीके से आपको रेसिपी बताती हूँ। तो गाइस कई बार सब्जी समझ नहीं आती क्या बनाएं ना क्या ना बनाएं, गर्मी के अंदर दिल भी नहीं करता कई बार कुछ बनाने का, तो आप कच्चा आलू भी जहाँ पे ले सकते हैं और साथ में प्याज, ये आलू प्याज के पकोड़े भी सिंपल आप इस तरीके से बना के रख सकते हैं। चपाती के साथ खाइए, चाहे ब्रेड के अंदर, सिंपल ब्रेड के अंदर लगा के जो पकोड़े खाइए, आपको बहुत ही यम्मी टेस्टी लगेंगे। तो गाइस देखिए मैं जहाँ पे डाल दिया था कुकिंग ऑयल, गर्म मैंने होने रख दिया था, एक कड़छी कुकिंग ऑयल डालेंगे जिससे कि हमारे क्रिस्पी पकोड़े बनेंगे। तो गाइस जहाँ हम क्या करेंगे, हाथों में थोड़ा सा पानी लेंगे और ब्रेड जो हमने लगाई है ना सॉस वाली मोज़रेला चीज़ वाली, उसके ऊपर थोड़ा थोड़ा मसाला जो हमने जो आलू प्याज का तैयार किया है, बेसन और सूजी का मटीरियल लगा देंगे। जब हम बेसन के पकौड़े बनाते हैं ना गाइस, तो उसकी जो पेस्ट होती है, कंसिस्टेंसी होती है उसकी पतली सी होती है, एकदम जैसे भिगो देते हैं हम पकौड़े को। तो लेकिन हमने आलू प्याज डाल दिया ना, तो इसकी कंसिस्टेंसी कैसी होगी, एकदम सख्त सी, थोड़ा सख्त तो नहीं है गाइस, एकदम मतलब सॉफ्ट वाली नॉर्मल वाला हो गया है, न लिक्विड ना हो करके। तो इसको हम हाथों से देखिए हल्का हल्का पानी लेंगे हाथों में और साथ में लगा देंगे चारों तरफ से। जहाँ मैंने कुकिंग ऑयल मीडियम आंच पे रख दिया था गर्म होने के लिए, तेज़ गर्म करके मीडियम आंच कर दिया गाइस, ना स्लो है, स्लो करेंगे तो हमारा घी इसके अंदर भर जाएगा, फुल करोगे तो हमारा जो अंदर से नाश्ता कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम आंच पे इस नाश्ते को पकाइएगा, मैक्सिमम दो से तीन मिनट लगेंगे आपको इस एक पीस को तैयार करने के लिए। देखिए गाइस, अगर आपने गाइस ये दो दिन पहले, एक दिन पहले नाश्ता ये बना के रखना चाहते हैं ना कि जैसे मेहनत होती है, सारा कुछ होता है, तो आप इसको हाफ फ्राई करके भी रख सकते हैं। मैं अभी आपको लास्ट में दिखाती हूँ हाफ फ्राई करने के बाद कैसे निकलते हैं और पहले कैसे लगते हैं। तो ये देखिए सारे इसी तरीके से मैं फ्राई करके रख लूँगी। आपकी वीडियो लंबी ना हो जाए। अगर वीडियो पसंद आ रही है प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिए। देखिए एकदम यम्मी टेस्टी ब्रेड पकौड़ा हमारा एकदम डिफरेंट मोज़रेला चीज़ के साथ एकदम नाश्ता बढ़िया सा तैयार हो चुका है। खाइए खिलाइए। Aapki kitchen neeru Walia को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। देखिए अब अगर आप इसको मैंने जैसे अभी फुल फ्राई कर लिया था, अगर आपने जैसे सुबह न खा करके शाम को खाना है, शाम को खाकर सुबह खाना है ना, तो आप इसको हाफ फ्राई करके भी रख सकते हैं। देखिए आप हाफ फ्राई कीजिए, इनके छोटे छोटे हाफ हाफ पीसेस में कटिंग करिए और इसको दोबारा से फ्राई कर लीजिएगा। देखिए एकदम मोज़रेला चीज़, देखिए अगर अंदर से एकदम चीज़ी निकलेगा। ब्रेड पकौड़ा खाइए। देखिए बच्चे क्या बड़े क्या सबका फेवरेट। नई नई रेसिपी नई नई Videos देखने के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। तो गाइस कैसी लगी आज की आपको मेरी रेसिपी?